हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में इक्विटी मार्केट से थोड़ा सा हटके कमोडिटी मार्केट के ऊपर बात करने जा रहे हैं। और आप में से बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आए थे कि सर कमोडिटी मार्केट के ऊपर भी वीडियो बनाए। तो आज हम इस वीडियो में आपको कमोडिटी मार्केट के लिए एक ज़बरदस्त ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी बताने जा रहे हैं और इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बेसिस पे आप कमोडिटी मार्केट में आसानी से ट्रेडिंग कर सकते हैं। चाहे आप क्रूड ऑयल में ट्रेडिंग करो, गोल्ड में ट्रेडिंग करो, सिल्वर में ट्रेडिंग करो, निकेल, जिंक, एल्युमिनियम, जिसमें भी आपको ट्रेडिंग करना है, इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बेसिस पे आप उन सब में ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के ऊपर आज मैं आपको बात करने जा रहा हूँ, इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइम फ्रेम का कोई लिमिटेशन नहीं है। इसको आप five minute, ten minute, fifteen minute, twenty minute, twenty five minute, thirty minute, one hour, one day, किसी भी टाइम फ्रेम में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बस यहाँ पे कुछ कंडीशन रहता है, उस कंडीशन को सेटिस्फाई करना रहता है। किसी भी टाइम फ्रेम में अगर वो कंडीशन सेटिस्फाई हो गया तो आप वहाँ पे इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। तो चलिए इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बारे में डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे आज जो हम ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो आपका चार्टिंग पैटर्न के बेसिस पे, यानी वो आपका चार्ट पैटर्न के बेसिस पे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है। और चार्ट पैटर्न के बेसिस पे अगर कोई भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होता है तो वहां पे हमें किन बातों का ध्यान रखना होता है, सबसे पहले उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर कोई भी स्ट्रेटजी चार्ट पैटर्न के बेसिस पे बन रहा है तो सबसे पहले आपको देखना होगा कि ये जो पैटर्न है वो हमें डायरेक्शनल हिंट दे रहा है, डायरेक्शनल मूव का इंडिकेशन दे रहा है या फिर नॉन डायरेक्शनल मूव का इंडिकेशन दे रहा है। डायरेक्शनल कहने का मतलब है कि आइदर अपसाइड मूव का इंडिकेशन दे रहा है यानी बुलिश मार्केट का हिंट दे रहा है, या फिर डाउनफॉल यानी बेयरिश मार्केट का हिंट दे रहा है। उसके साथ साथ आपको यह भी देखना होगा ये हमें सिग्नल क्या प्रोवाइड कर रहा है, ये हमें कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रेंड का हिंट दे रहा है या फिर रिवर्सल ऑफ ट्रेंड का हिंट दे रहा है या फिर रेंज बाउंड मूव का हिंट दे रहा है। यानी तीनों में से कोई एक हिंट हमें मिलना चाहिए, तभी कोई भी स्ट्रेटजी हमारे लिए काम का होगा, अदरवाइज हमारे लिए वो स्ट्रेटजी काम का नहीं होगा। Either continuation of trend, reversal या फिर रेंज बाउंड मूव। उसके साथ साथ हम इसके प्राइस एक्शन को भी देखेंगे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और उसके साथ साथ हम यहाँ पे एंट्री पॉइंट, टारगेट और स्टॉप लॉस को भी फाइंड करेंगे, तभी हम कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो चलिए जो चार्ट पैटर्न के बेसिस बात करने जा रहे हैं उस चार्ट पैटर्न को यहाँ पे समझते हैं। तो आज जो हम आपको स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो स्ट्रेटजी हमने फॉर्म किया है ब्रॉडनिंग बॉटम चार्ट पैटर्न के बेसिस पे, और इस चार्ट पैटर्न के बेसिस पे आप इक्विटी मार्केट में भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म कर सकते हैं। उसके ऊपर कैसे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म कर सकते हैं और कैसे ट्रेड करना, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना, सबसे पहले यहाँ पे आपको दो चीज़ ध्यान रखना होता है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे ब्रॉडनिंग बॉटम इसका नाम क्यों पड़ा।
यहाँ पे अगर आप देखें तो मार्केट आपका डाउन ट्रेंड में है, उसके बाद ये पैटर्न का फॉर्मेशन होता है और ये पैटर्न क्या हिंट देता है, ये पैटर्न हिंट देता है कि यहाँ पे बॉटम फॉर्मेशन हो रहा है। और इसमें, इसमें देखेंगे कि जो बॉटम है उसका धीरे धीरे साइज आपका इंक्रीज हो रहा है, यानी उसका चौड़ाई यानी विड्थ यहाँ पे धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, यानी जो बॉटम है वो आपका ब्रॉड होते जा रहा है, इसलिए इसका नाम पड़ा ब्रॉडनिंग बॉटम चार्ट पैटर्न। यहाँ पे दो चीज हमें ध्यान देना होता है। सबसे पहला क्या चीज है कि आपको हायर हाई पैटर्न दिखेगा ऊपर में और नीचे में लोअर लो पैटर्न दिखेगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक हाई यहाँ पे बना है, दूसरा हाई यहाँ पे, तीसरा हाई यहाँ पे, और देख सकते हैं ये आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। उसके बाद नीचे में अगर आप बात करेंगे तो ये आपका लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन करता जा रहा है। और यहाँ पे हमें क्या चाहिए, एटलीस्ट दो हायर हाई चाहिए और दो लोअर लो चाहिए, मतलब दो हाई चाहिए और दो लो चाहिए। यहाँ पे देखिए पहला हाई यहाँ पे, दूसरा हाई यहाँ पे, तीसरा हाई यहाँ पे, नीचे में पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, यानी एटलीस्ट दो लो नीचे में चाहिए और दो हाई ऊपर में चाहिए, तभी ये चार्ट पैटर्न आपको कंप्लीट बैठेगा, तभी ये चार्ट पैटर्न वैलिड होगा। तो इसके ऊपर और डिटेल से बात करेंगे, चलिए चार्ट पे चलते हैं, इसको डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हम चार्ट पे वापस आ गए और देख सकते हैं ये आपका क्रूड ऑयल फ्यूचर का चार्ट है, 30 मिनट का चार्ट है। और यहाँ पे हमने नाइमैक्स यूज किया, एमसीएक्स यूज नहीं किया, क्योंकि एमसीएक्स में हिस्टोरिकल डेटा हमारे पास नहीं रहता, जबकि नाइमैक्स में आपको यहाँ पे कंप्लीट हिस्टोरिकल डेटा आपको अवेलेबल हो जाता है। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या हो रहा, मैंने क्या बोला था कि डाउन ट्रेंड के बाद इस तरह का फॉर्मेशन होना चाहिए, नीचे में लोअर लो, ऊपर में आपका हायर हाई। देख सकते हैं यहाँ पे लो बना है, इससे नीचे यहाँ पे लो बना, इससे नीचे यहाँ पे लो बना, मतलब ये आपका लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। पहला क्राइटेरिया यही है, इसने फर्स्ट पॉइंट को सेटिस्फाई कर लिया। दूसरा, ऊपर में हायर हाई, पहला हाई यहाँ पे बना, उससे ऊपर दूसरा हाई यहाँ पे बना, तो हायर हाई पैटर्न का इसने फॉर्मेशन कर दिया। अब यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, दूसरा पॉइंट भी सेटिस्फाई हो गया। तीसरा पॉइंट क्या है, हमें दो हाई चाहिए और एट द सेम टाइम दो लो चाहिए। यहाँ पे पहला हाई यहाँ पे बना, दूसरा हाई यहाँ पे बना, दो हाई मुझे मिल गया। उसके साथ पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, तीसरा लो यहाँ पे, यानी दो लो मुझे चाहिए था, यहाँ पे दो लो मिल गया, मतलब पूरे क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर लिया। अब इसके बेसिस पे क्या करेंगे, हम इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे और लो को ज्वाइन करते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे, तो ये मेरा क्या बन जाएगा, ब्रॉडनिंग बॉटम चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो गया। कैसे फॉर्मेशन करना है क्लियर समझ में आ गया। अब इसके बेसिस पे आपको ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करना है वो मैं आपको बताता हूं। तो उससे पहले इसको थोड़ा सा मैं एडजस्ट करना चाहूंगा, देख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है, जब इस लाइन को ब्रेक करके प्राइस ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा, यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और इसके बेसिस पे यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम एंट्री पॉइंट ले सकते हैं। यहाँ पे हम दो तरीके का एंट्री पॉइंट फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको पहला क्राइटेरिया समझना, जैसे ही इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर गया तो यहाँ पे हम क्या समझेंगे कि यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है, ठीक है, ब्रेकआउट देखने को मिला। और जैसे ब्रेकआउट मिला तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना एंट्री पॉइंट बना लेंगे। अब मेरा यहाँ पे एंट्री पॉइंट क्लियर हो गया। अब हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, स्टॉप लॉस जो लाइन का लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। स्टॉप लॉस थोड़ा सा लंबा होगा, यहाँ पे स्टॉप लॉस थोड़ा सा लंबा रखना पड़ेगा, या नहीं तो जो इस पैटर्न का लोएस्ट पॉइंट है इसको या फिर इसको आप स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हो, ठीक है। एंट्री पॉइंट हो गया, स्टॉप लॉस हो गया, टारगेट प्राइस क्या रखोगे, टारगेट प्राइस इस पैटर्न का आप हाईएस्ट पॉइंट ले लो, लोएस्ट पॉइंट ले लो, जनरली यहां से यहां तक देख सकते हो, जितना लेंथ इसका है सेम लेंथ का हम क्या रखेंगे, टारगेट प्राइस रखेंगे। कहां से, जहां से हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है, तो यहां पे भी हम सेम लेंथ का क्या रखेंगे, अपना टारगेट प्राइस रखेंगे। तो यहाँ पे हमने नाइमैक्स वाला लिया है, इसलिए यहाँ पे जो भी डेटा दिख रहा होगा आपको डॉलर में दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको पॉइंट पे फोकस नहीं करना, परसेंटेज के ऊपर फोकस करना। यहाँ पे देखिए कितना परसेंट का मेरा ये रेंज बन रहा है, ये लगभग आपका एट परसेंट से ज़्यादा का ही रेंज बन रहा है। तो यहाँ पे हमें एट परसेंट का अपसाइड मूव देखने को मिला और इस टाइम पे जो क्रूड ऑयल का रेट था वो आपका लगभग एट थाउजेंड करीब था। इस रेट से अगर हम एट थाउजेंड का एट परसेंट निकालें तो लगभग आपका सिक्स हंड्रेड पॉइंट के करीब बनता है, इससे ज़्यादा ही बनता है, लेकिन हम मिनिमम लेते हैं सिक्स हंड्रेड पॉइंट। यानी क्रूड ऑयल में आपको सिक्स हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट बहुत बड़ा मूवमेंट होता है। जनरली इतना मूवमेंट आपको दो तीन मंथ में भी नहीं मिलता, लेकिन ये जो चार्ट पैटर्न है, यानी ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है, इसके बेसिस पे आप इतने बड़े मूव के लिए आसानी से जा सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला, यहाँ पे हम सेम मूव के लिए जाएंगे, यानी आप इंडियन क्रूड ऑयल की बात करें, एमसीएक्स की बात करें तो आप छह सौ पॉइंट के लिए जा सकते थे और उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे अपसाइड की तरफ गया। मैं आपको चार्ट को थोड़ा सा इसको क्लीन करके इधर ले जाना चाहूंगा ताकि आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कि ये टारगेट हिट किया है कि नहीं किया। देख सकते हैं इसने अपना टारगेट हिट किया है। और यहाँ पे आप चाहो तो इसके बेसिस पे भी ट्रेड ले सकते हो क्योंकि इसको कंप्लीटली फॉलो करता है। अगर आप कैंडल टू कैंडल भी देखोगे तो पूरा का पूरा ट्रू कॉपी आपको नाइमैक्स को क्रूड ऑयल आपको फॉलो करता हुआ दिखेगा, क्योंकि दोनों का सारा कुछ सेम ही आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बेसिस पे चाहो तो आप इंडियन मार्केट में भी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। ये हो गया पहला हमारा entry point, target stop loss सारा कुछ बता दिया। दूसरा एक और तरीके से यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं। ये जो लाइन है इसको हम और आगे की तरफ एक्सटेंड करेंगे और जब ये ब्रेकआउट दिया इस टाइम पे हम क्या करेंगे, पहला एंट्री हम इस टाइम पे ले सकते थे, लेकिन अगर आपको दूसरा स्ट्रेटजी लेना है तो इस टाइम पे हम एंट्री नहीं लेंगे। फिर आपके मन में डाउट होगा कि हम एंट्री कहाँ पे लेंगे, जहाँ पे हमें एंट्री लेना था वहाँ पे तो मैंने मना कर दिया। वापस से जब इस लाइन को टच करेगा तब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री लेंगे। यहाँ पे हम क्यों एंट्री लेंगे, क्योंकि पहले ये जो था वो हमारा रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था। जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला ये रेजिस्टेंस क्या बन गया, सपोर्ट बन गया। उसके बाद जब ये सपोर्ट लेवल को टच करेगा तो प्राइस वहां से रिवर्सल दिखाने के चांसेस ज़्यादा है और इस स्ट्रेटजी में जनरली ऐसा होता भी है। तो यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हैं। यहाँ पे अगर आप एंट्री लेते हैं तो उसके बाद जो कैंडल ब्रेकआउट दिया उससे पहले का कैंडल का लोएस्ट पॉइंट को आप एज ए स्टॉप लॉस के रूप में काउंट कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसको भी एज ए स्टॉप लॉस के रूप में काउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास स्टॉप लॉस थोड़ा सा छोटा हो जाता है क्योंकि हमने ब्रेकआउट के बाद उस लेवल को रिटेस्ट किया तब हम यहाँ पे एंट्री कर रहे हैं। और उसके बाद टारगेट प्राइस आप यहाँ पे सेम रख सकते हैं, टारगेट प्राइस में कोई चेंजेस नहीं करना है। तो दो तरीके से एंट्री ले सकते हैं, जहाँ पे भी आपको सुटेबल बैठता वहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं। अगर बाई चांस यहाँ पे आपने अपॉर्चुनिटी मिस कर दिया या फिर यहाँ पे आपको डाउट या फिर कंफ्यूजन है या फिर डर लग रहा है तो आप यहाँ पे एंट्री मत लो, वापस से इस प्राइस पे आने दो। जब इस प्राइस पे आ जाए तो यहाँ पे आप अपना एंट्री ले सकते हो। तो यहाँ पे दो तरीका है एंट्री लेने का, कंफर्मेशन चेक कर लो, उसके बाद सेफ्टी जाना चाहते हो तो यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। ये तो हो गया क्रूड ऑयल की बात। तो यहाँ पे सारा कुछ समझ में आ गया होगा। वापस से यहाँ पे हम आगे चलते हैं और यहाँ पे अब मैं आपको गोल्ड फ्यूचर में बताता हूँ। यहाँ पे भी देख सकते हैं ये क्या हो रहा, लो यहाँ पे बना है, इससे नीचे लो यानी लोअर लो पैटर्न और ऊपर में हाई और हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। और यहाँ पे मुझे दो हाई चाहिए था, पहला हाई यहाँ पे, दूसरा हाई यहाँ पे, पहला लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, यानी सारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर दिया, यानी इसने ब्रॉडनिंग बॉटम चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन कर दिया। अब यहाँ पे क्या चाहिए, हमें ब्रेकआउट चाहिए। यहाँ पे देखिए ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकला है और यहाँ पे देख सकते हैं गोल्ड में एक परसेंट का मूव अच्छा खासा मूवमेंट माना जाता है। और उसके बाद आप इसको पॉइंट से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। गोल्ड का रेट अभी आपका लगभग फिफ्टी थाउजेंड करीब चल रहा है और इस टाइम पे भी लगभग उसी रेट के करीब चल रहा था। और एक परसेंट का मूवमेंट का मतलब है कि यहाँ पे आपको लगभग 500 से 600 पॉइंट का मूवमेंट हुआ, one point two zero percent है। तो उतना पॉइंट का मूवमेंट आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है। आप लॉट साइज के हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो। कमोडिटी मार्केट में ट्रेडिंग करते होगे तो आपको कैलकुलेट करने में प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद देख सकते हो पहला एंट्री हम यहाँ पे ले सकते थे, ठीक है। ब्रेकआउट जैसे दिया एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस आप यहाँ पे रख सकते हो, टारगेट प्राइस जितना इसका लेंथ है सेम लेंथ का आप टारगेट प्राइस रख सकते हो। पहला एंट्री यहाँ पे हुआ, उसके बाद देखिए प्राइस आपको ऑल द वे गया और इसने टारगेट प्राइस को हिट किया। दूसरा एंट्री जो मैंने आपको बताया था वो कहाँ पे लेना, इस लाइन को हम आगे की तरफ एक्सटेंड करेंगे और जैसे इस लाइन को टच करेगा यहाँ पे हम अपना दूसरा एंट्री ले सकते हैं। यानी अगर आप यहाँ पे एंट्री नहीं ले सकते हैं किसी भी कारण से या फिर डर लग रहा तो आप यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हैं, या नहीं तो यहाँ पे एंट्री लेके आप दोबारा यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हो, अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर सकते हो। उसके बाद आप सेम टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हो। और देखिए इसके बाद भी ये आपका ऑल द वे अपसाइड की तरफ निकला और अच्छा खासा टारगेट प्राइस हिट किया, यानी लगभग आपका 1.2% का इसने रिटर्न दिया है। और यहाँ पे हम कौन सा चार्ट यूज करें, गोल्ड में हम वन आवर का चार्ट यूज करें, क्रूड ऑयल में हम 30 मिनट का चार्ट यूज करें। तो यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में आपको बता रहे हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। हमें बस दो ही क्राइटेरिया को फॉलो करना है, लोअर लो हायर हाई, दो हाई चाहिए दो लो चाहिए, क्राइटेरिया को फुलफिल किया फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। लेकिन इससे पहले डाउन ट्रेंड होना जरूरी है। अगर मार्केट अपसाइड की तरफ गया उसके बाद ये पैटर्न बनवा तो फिर इसका कोई काम नहीं है। मार्केट नीचे आना चाहिए, नीचे आने के बाद ये फॉर्मेशन होना चाहिए, यानी ये बता रहा है कि मार्केट में कंसोलिडेशन हो रहा है, ठीक है। ये मार्केट की कंसोलिडेशन फेज को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। उसके बाद जब कंसोलिडेशन होता है तो उसके बाद क्या होता है, जनरली बायर्स मार्केट में एंट्री करने की कोशिश करते हैं, उसके बाद प्राइस आपका अगर ब्रेकआउट दिया तो प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जाता ही जाता है। तो दो ही चीज़ देखना, मार्केट नीचे की तरफ आना चाहिए, लोअर लो हायर हाई ये फॉर्म होना चाहिए और एटलीस्ट दो हाई दो लो फॉर्म होना चाहिए। वापस से किसमें आते हैं, सिल्वर में आते हैं। आप इसका किसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सिल्वर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देख सकते हैं higher high lower low break करके ऊपर निकला, ब्रेकआउट दिया है। यहाँ पे हम कितने परसेंट के मूव के लिए जा रहे हैं, यहाँ पे भी हम 1.2% के मूव के लिए जा रहे हैं, यानी यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलता हुआ दिख जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं पहला एंट्री यहाँ पे हो जाएगा, स्टॉप लॉस यहाँ पे हो जाएगा। तो पहला स्ट्रेटजी के बेसिस पे ट्रेड लेंगे तो आपका टारगेट प्राइस आसानी से हिट कर दिया। यहाँ पे अगर आप दूसरा स्ट्रेटजी के बेसिस पे ट्रेड लेंगे, देख सकते हैं वापस से मार्केट इस प्राइस को टच किया तो यहाँ पे हम अपना क्या लेंगे, एंट्री करेंगे। उसके बाद स्टॉप लॉस यहाँ पे रखेंगे और इसने स्टॉप लॉस को हिट कर दिया। यानी दूसरा स्ट्रेटजी के बेसिस पे अगर आप ट्रेड लेते तो थोड़ा बहुत कभी-कभी स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है अगर वहाँ पे कोई भी हमें न्यूज़ देखने को मिले। तो अगर आप कमोडिटी मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं तो एक चीज़ आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपको ग्लोबल मार्केट पे बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। आपके लिए डोमेस्टिक मार्केट उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ग्लोबल मार्केट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आपको ग्लोबल न्यूज़ के ऊपर भी फोकस करना पड़ेगा। सिर्फ चार्टिंग पैटर्न के बेसिस पे आप कमोडिटी मार्केट में ट्रेडिंग नहीं कर सकते। अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं, अपने एक्यूरेसी लेवल को अगर आप 70% टू 80% तक ले जाना चाहते हैं तो आपको चार्टिंग पैटर्न के साथ साथ इस पे भी ध्यान देना पड़ेगा। विदाउट इसके कमोडिटी मार्केट में ट्रेडिंग करना बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाता है। उसके बाद आप इसका इस्तेमाल बेस मेटल में भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमने कॉपर के बारे में बता रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कॉपर में हम क्या लिया, वापस से थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम लिया। देख सकते हैं यहाँ पे भी डाउन ट्रेंड है। डाउन ट्रेंड के बाद higher high lower low pattern का फॉर्मेशन किया। क्या चाहिए, ब्रेकआउट चाहिए। ब्रेकआउट के बाद प्राइस ऊपर निकला और इस रेंज का टारगेट प्राइस था, यहाँ पे भी इस रेंज का टारगेट प्राइस हिट किया। यानी यहाँ पे हमें 2.2% का रिटर्न मिला और 2.2% का रिटर्न हमारे एमसीएक्स में बहुत बड़ा रिटर्न हो जाता है, अच्छा खासा यहाँ पे आपको कैपिटल मिल जाता है। उसके बाद अगर हम इसको थोड़ा सा आगे की तरफ एक्सटेंड करेंगे तो देख सकते हैं लगभग इस लाइन पे आपको आता हुआ दिखेगा। यहाँ पे आप चाहो तो क्या ले सकते हो, सेकेंड एंट्री पॉइंट अपना बना सकते हैं। यानी अगर आपने यहाँ पे एंट्री नहीं लिया तो दोबारा अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हैं और उसके बाद आप सेम टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं और सेम टारगेट प्राइस को इसने आराम से हिट भी किया है। तो इसको आप एनर्जी में यूज कर सकते हैं, crude oil, precious metal, gold, silver में यूज कर सकते हो, बेस मेटल आप कॉपर के फ्यूचर में एग्जीक्यूट कर सकते हो। उसके बाद एक मैं आपको लाइव बताने जा रहा हूँ, आप देख सकते हैं सिल्वर के 30 मिनट के टाइम फ्रेम में आना आपको, ठीक है। अभी यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा है, देखिए मार्केट यहाँ पे आपका डाउन ट्रेंड में ही था। उसके बाद lower low higher high pattern का फॉर्मेशन किया। अब यहाँ पे अगर ये इस लाइन को हम आगे एक्सटेंड करेंगे, अगर इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला, यानी यहाँ पे हमें ब्रेकआउट दिया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं।
और जो ये है इस लेंथ का हम ऊपर में अपना टारगेट प्राइस फिक्स कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो या फिर इसको आप आगे ट्रैक भी कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जो ब्रॉडनिंग बॉटम चार्ट पैटर्न है वो कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हमें बस ब्रेकआउट का इंतजार करना। तो एक मैंने आपको लाइव एग्जांपल बता दिया और इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे आप आसानी से ट्रेड कर सकते हो। अगर आपको कुछ डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। उससे पहले यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा और उसके लिए हम पीपीटी पे आना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम पीपीटी पे वापस आ गए और यहाँ पे हम ब्रॉडनिंग बॉटम चार्ट पैटर्न के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या फाइंड करना था कि ये डायरेक्शनल है या नहीं है। तो हमें क्या पता चला कि ये डायरेक्शनल है। डायरेक्शनल है तो क्या है, बुलिश है या बेयरिश है? बुलिश है। मतलब ये जो चार्ट पैटर्न है वो हमें डायरेक्शनल ट्रेड का हिंट देता है, उसके साथ साथ ये हमें बुलिश साइन देता है, मतलब इसके बाद मार्केट आपका कहाँ जाएगा, अपसाइड की तरफ जाएगा। पैटर्न टाइप क्या है, रिवर्सल पैटर्न है, मतलब ये हमें रिवर्सल का इंडिकेशन देता है। कैसे रिवर्सल का इंडिकेशन देता है, मैंने बोला था क्या क्राइटेरिया देखना, मार्केट आपका ऊपर से नीचे आना चाहिए था, उसके बाद ये पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए, उसके बाद ब्रेकआउट आपका अपसाइड की तरफ निकलेगा। मतलब मार्केट नीचे आता, फिर बॉटम फॉर्मेशन होता, फिर आपका रिवर्सल दिखाता है, मतलब ये रिवर्सल पैटर्न है। उसके बाद ब्रेकआउट कब होता है, closing above the upper trend line, मतलब ये जो अपर ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर क्लोजिंग दे दिया कोई भी कैंडल तो ये ब्रेकआउट माना जाता है। उसके बाद या फिर वापस से इसी ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करता है तो ये भी हमारा क्या होगा, वो भी हमारा एंट्री पॉइंट होगा और वहां पे भी हम एंट्री ले सकते हैं। तो आपको बस यही चीज़ देखना है, सारा कुछ क्लियर हो गया। डायरेक्शनल ट्रेड है, बुलिश साइन दे रहा है, पैटर्न टाइप रिवर्सल है और हमें कब एंट्री लेना, दो जगह एंट्री लेना, वो सारा कुछ मैंने आपको डिटेल से बता ही दिया। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारा कुछ क्लियर समझ में आ गया होगा। अगर इसमें कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।